Hello my hard working aspirant, I hope you are doing well. Most welcome to my YouTube channel Aapka exam. आज हम हिंदी वर्णमाला की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए तीसरा लेक्चर प्रेजेंट कर रहे हैं। इससे पहले दो वीडियो वर्णमाला के अपलोड किए गए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। यदि आपने नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट के माध्यम से आप इसे देख सकते हैं, जिसमें अभी तक व्यापम द्वारा patwari व अन्य परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को शामिल किया गया है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मेरा दावा है कि आप 100% प्रश्न सही नहीं कर पाएंगे। तो शुरू करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है 101 से शुरू होता है, क्योंकि 100 क्वेश्चन इससे पहले हम दो पार्ट में खत्म कर चुके हैं। तो शुरू करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, जिन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास वायु अधिक मात्रा में निकलती है उसे क्या कहते हैं? तो जिन ध्वनियों के उच्चारण में जो श्वास वायु है अधिक मात्रा में निकलती है उसे महाप्राण कहते हैं, और जिनके उच्चारण में श्वास वायु कम मात्रा में निकलती है उसे हम अल्पप्राण कहते हैं। यदि इनकी संख्या देखी जाए तो अल्प प्राण जो हमारे स्पर्श व्यंजन होते हैं उसकी पहली, तीसरी और प-, पांचवी जो पंक्ति होती है या पांचवी लाइन होती है वर्टिकल, उसे अल्प प्राण के अंतर्गत रखा गया है, और जो दूसरी और चौथी जो लाइन होती है उसे महाप्राण के अंतर्गत रखा गया है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो पहली, तीसरी और पांचवी जो लाइन है ये अल्प प्राण कहलाती है, और दूसरी और चौथी लाइन है वो महाप्राण के अंतर्गत आती है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम समय लगे उसे क्या कहते हैं? तो जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम समय लगे उसे हम ह्रस्व स्वर कहते हैं, क्योंकि इसके उच्चारण में केवल एक मात्रा का समय लगता है। और जो दीर्घ स्वर होते हैं इनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से लगभग दोगुना समय लगता है या फिर दो मात्राओं का समय लगता है, इसलिए इसे दीर्घ स्वर कहते हैं। और जो प्लुत स्वर होते हैं इनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है, इसे हम प्लुत स्वर कहते हैं। यदि हम ह्रस्व स्वर की बात करें तो इनकी संख्या चार होती है। इसके अंतर्गत छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और ऋषि, ये चार वर्ण आते हैं। किसके अंतर्गत? ह्रस्व स्वर के अंतर्गत। और दीर्घ स्वर के अंतर्गत बाकी जो बचे हुए वर्ण हैं वो आते हैं, जैसे कि बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ओ, ए, ये बाकी जितने भी बचे हुए स्वर हैं वह दीर्घ स्वर के अंतर्गत आते हैं। और जो प्लुत स्वर है इनके उच्चारण में अधिक समय लगता है, जैसे कि ओम है इसके उच्चारण में अधिक समय लगता है तो ये प्लुत स्वर के अंतर्गत आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विसर्ग का उच्चारण खालिस्तान के समान होता है। तो विसर्ग का उच्चारण हा के समान होता है, क्योंकि विसर्ग है जो अहा से मिलके बनता है। जब अहा का विलोप हो जाता है, जैसे कि आपने देखा होगा अतः, तो अंत में हा की ही साउंड निकलती है, जैसे कि देखा होगा मनः, तो इसमें अंत में जो विसर्ग लगता है उसे जब आप उच्चारित करेंगे तो हा की साउंड ही यहाँ से बाहर आएगी, तो यह हा हो जाएगा। यहाँ पे विसर्ग के उच्चारण किसके समान है? तो हा के समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासिक के व्यंजन है। तो जो नासिक के व्यंजन है यह माँ जो नासिक के व्यंजन के अंतर्गत आता है। आपको बता दें कि जो नासिक के व्यंजन हैं जो हमारे पंचमाक्षर होते हैं, जैसे कि आपने अंगा, अड़ा, और ये ना, मा, ये जो पांचवें अक्षर होते हैं इन्हें हम पंचमाक्षर भी कहते हैं या फिर इसे हम नासिक्य व्यंजन भी कहते हैं। इनकी संख्या पांच होती है, इसे हम नासिक्य व्यंजन के अंतर्गत रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाते हैं? तो व्यंजन है जो हमेशा स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। किसकी? स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। जैसे कि आपको बता दें सीता, यहाँ पे जो सीता है, यहाँ पे यदि आपका इसका वर्ण विच्छेदन करेंगे तो यहाँ पे होगा सा प्लस ई ता और बड़ा आ, यह इसके अंतर्गत आएंगे। जब इसका विच्छेदन करेंगे और साथ में इसमें हलंत लगेगी, क्योंकि जब हलंत लग जाती है तो यह प्योर व्यंजन बन जाते हैं और इसका स्वर इससे पृथक हो जाता है या सेपरेट हो जाता है। तो व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाते हैं? तो व्यंजन हमेशा स्वर की सहायता से ही बोले जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुस्वार स्वर वाला शब्द छांटिए। तो अनुस्वार स्वर वाला जो शब्द है यह हंस हो जाएगा, हंस हो जाएगा। देखिए जो आपके जो दो शब्द होते हैं अम और आहा, यह अयोग्य बाह्य कहलाते हैं। कौन से स्वर कहलाते हैं? अयोग्य बाह्य वर्ण कहलाते हैं। इसमें जब अम होता है, इसका जब लोप होता है तो ऊपर एक बिंदी आ जाती है जिसे हम अनुस्वार कहते हैं। और इसके उच्चारण के समय जो वायु है नासिका या नाक द्वारा बाहर निकलती है, इसलिए इसे हम अनुस्वार कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त व्यंजन है। तो संयुक्त व्यंजन यहाँ आपका क्या हो जाएगा? श्रा है जो संयुक्त व्यंजन हो जाएगा। जो हमारी हिंदी वर्णमाला है इसमें संयुक्त व्यंजन की संख्या चार होती है। कौन कौन से संयुक्त व्यंजन होते हैं? तो यहाँ पे संयुक्त व्यंजन होते हैं आपके श्रा, त्रा, ज्ञा और श्रा। यह आपके कौन से चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, क्योंकि यह दो वर्णों से मिलकर बने होते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये किन किन वर्णों से मिलकर बने होते हैं। इससे पहले भी इस क्वेश्चन को मैंने कई बार रिपीट किया है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उसे क्या कहते हैं? तो जिन स्वरों के उच्चारण में खालिस्तान समय लगता है तो उसे हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं? ह्रस्व स्वर, क्योंकि उनके उच्चारण में कम समय लगता है। और जिनके उच्चारण में अधिक समय लगता है उसे हम दीर्घ स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर की संख्या चार होती है, आपको बता चुके हैं। ये कौन कौन से होते हैं? छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और ऋषि, यह चार ह्रस्व स्वर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह संयुक्त का, संयुक्त व्यंजन का उदाहरण है, क्योंकि जो छा है किससे मिलकर बनता है? तो यह का और शा से मिलकर बनता है। किससे? का और शा से मिलकर बनता है। और आप ध्यान रखिए, इसमें हलंत का विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि जब यह इसका विच्छेदन होता है तो यहाँ पे हलंत नीचे लग जाती है। तो संयुक्त अक्षर का उदाहरण है। इसके अलावा अदर भी देखेंगे, यहाँ पे द्वित्व व्यंजन लिखा है। तो द्वित्व व्यंजन क्या होता है? द्वित्व व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जब दो समान व्यंजन की पुनरावृत्ति होती है। जैसे कि देखेंगे मिट्टी, तो मिट्टी में ता का दो बार रिपीटेशन हुआ है समान व्यंजन का। जैसे कि देखेंगे दिल्ली, तो दिल्ली में जो ला है तो दो व्यंजन का दो बार यहाँ पे समान रिपीटेशन हुआ है, तो इसे द्वितीय व्यंजन कहते हैं। और संयुक्त अक्षर या संयुक्त व्यंजन की संख्या चार होती है, अभी देखा है। तो यहाँ पे जो क्षमा में जो छा है यह संयुक्त अक्षर का उदाहरण है और यह का और सा से मिलकर बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णों के क्रम को कहते हैं, तो वर्णों के क्रम को हमेशा वर्णमाला ही कहते हैं। पता होगा वर्णमाला में 52 वर्ण होते हैं, जिसमें से देखा जाए 13 स्वर होते हैं, परंतु मूल स्वरों की संख्या 11 ही होती है और दो जो स्वर हैं अम और आहा वो अयोग्यवाह के अंतर्गत आते हैं। यदि हम व्यंजन की बात करें तो व्यंजन की संख्या 35 होती है, परंतु यदि ऑप्शन में 35 नहीं है तो आप इसका राइट आंसर 33 होगा, क्योंकि जो यहाँ पे दो इसकी दो इसमें द्विगुण व्यंजन को सम्मिलित किया जाता है, कौन सा, यह ड़ा और ड़ा, ये इसको द्विगुण व्यंजन के अंतर्गत रखा जाता है, तो कभी-कभी इसको इसके साथ इंक्लूड भी कर देते हैं, तो व्यंजन की संख्या 35 हो जाती है। परंतु कुछ विद्वान इनको अलग से द्विगुण व्यंजन को अलग से लिखते हैं, इसलिए इनकी संख्या 33 मानी जाती है। और चार जो व्यंजन हैं वह कौन से आपके संयुक्ताक्षर हो गए, और यहाँ चार व्यंजन हैं जो आपके अंतस्थ व्यंजन हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यंजन होते हैं तो व्यंजन कितने होते हैं, अभी आपको बताया कि 33 व्यंजन होते हैं, क्योंकि यहाँ 35 तो ऑप्शन में है नहीं, इसलिए द्विगुण व्यंजन को कभी-कभी अलग से भी काउंट किया जाता है। तो 33 आपके मूल व्यंजन हो गए और दो आपके द्विगुण व्यंजन हो गए। इस प्रकार आपके व्यंजनों की संख्या 35 हो गई और अंतस्थ व्यंजन की संख्या यहाँ पे 4 और यहाँ पे संघर्षी व्यंजन की संख्या भी 4 होती है। इस प्रकार जो टोटल वर्ण हैं आपके 52 हो जाते हैं, इसमें 13 स्वरों को इंक्लूड कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा के सभी वर्णों के खालिस्तान को वर्णमाला कहते हैं, तो भाषा के सभी वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोर से गाने या रोने में किस स्वर का प्रयोग होता है? तो जोर से गाने या रोने में हमेशा प्लुत स्वर का प्रयोग होता है, क्योंकि प्लुत स्वर में हम वर्णों को अधिक समय तक उच्चारित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस स्वर का सा के पास ऋषि की मात्रा लगाने पर भिन्न रूप बनता है, तो इसमें इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, शा और ऋषि इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो ऋषि है यह स्वर के अंतर्गत आता है और व्यंजन है स्वर से मिलकर बनते हैं, तो जब इसे सेपरेट करते हैं तो स्वर है यथावत रहता है, इसमें रा नहीं आएगा, आप ध्यान रखिए, शा और ऋषि वाला यह डायरेक्ट ही आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बा का उच्चारण है, तो बा का उच्चारण हमेशा दंतोष्ठ से होता है, किससे? दंतोष्ठ से होता है, किसका? बा का उच्चारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरानुनासिक स्वर वाला शब्द है, तो निरानुनासिक स्वर वाला कौन सा शब्द है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूंछ हो जाएगा, क्योंकि आपको बता दें कि यह जो यहाँ पे जो लगा है पूंछ, इसके ऊपर जो चंद्रबिंदी लगी है ये आपका अनुनासिक के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? अनुनासिक के अंतर्गत। यहाँ पे आंख लिखा है, यह भी अनुनासिक के अंतर्गत आता है। जो अनुनासिक शब्द होते हैं, ऐसे शब्द होते हैं, अनुनासिक शब्द हैं, ऐसे शब्द होते हैं जिनका उच्चारण उच्चारण के समय वायु नाक व मुख दोनों से निकलती है, इसे हम अनुनासिक कहते हैं। और इसे हम लिखते समय इसके ऊपर चंद्रबिंदी लगा देते हैं, तो ये तो आपके अनुनासिक हो गए। और जो पंकज है इसके ऊपर जो सिंगल बिंदी लगी है यह आपका हो गया अनुस्वार। कौन सा हो गया? अनुस्वार। यह किससे मिलकर बनता है? तो जो आपका एक स्वर होता है अम, इसका जब लोपन हो जाता है तो ऊपर, इसके ऊपर एक बिंदी आ जाती है, तो पंकज हो गया आपका अनुस्वार। पूंछ और आंखें, इसके ऊपर जो चंद्र बिंदी लगी है इसलिए इसे अनुनासिक कहते हैं। जो अनुस्वार का उच्चारण है, इसका उच्चारण केवल नाक के द्वारा होता है या इसके उच्चारण के समय जो ध्वनि है या वायु नाक नाक द्वारा बाहर निकलती है और अनुनासिक में नाक व मुख दोनों के द्वारा उच्चारित किया जाता है। तो यहाँ पे पूंछ के ऊपर ना तो कोई चंद्रबिंदी है ना सिंगल बिंदी है, इसलिए यह निरानुनासिक के अंतर्गत आएगा। और इनके उच्चारण के समय जो हवा है केवल मुख के द्वारा बाहर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगत ध्वनि नहीं है, तो आगत ध्वनि कौन सी नहीं है? तो यहाँ पे जो अम है यह आगत ध्वनि नहीं है क्योंकि यह हमारे मूलतः संस्कृत से आई हुई है। जबकि यहाँ पे का है, जा है, यह आगत ध्वनि है क्योंकि यह इसके नीचे आप देख सकते हैं छोटी सी बिंदी लगी है, तो यह इसे नुक्ता कहते हैं जो ये नीचे बिंदी लगी है। और यह उर्दू और फारसी भाषाओं से हमारी हिंदी में आए हैं। कौन से? इसलिए इसे आगत ध्वनि कहते हैं क्योंकि अन्य भाषाओं से हमारी भाषा में आए हुए हैं। और यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ओ लिखा है, तो यह अंग्रेजी से आया हुआ है। जैसे अंग्रेजी को जब हिंदी में लिखते हैं, जैसे ऑफर, ऑफिस या फिर ऑरेंज, इस प्रकार से लिखते हैं तो इसका ऊपर एक इस प्रकार की यह मात्रा आ जाती है, तो यह अंग्रेजी से आई हुई है। जब अंग्रेजी के शब्दों को हम हिंदी में लिखते हैं, जैसे कि ऑफर, ऑफिस है, ऑरेंज है, तो यह अंग्रेजी से आई हुई है, इसलिए यह भी आगत ध्वनि के अंतर्गत आएगी। जबकि अम है यह ऊपर एक चंद्रबिंदी, ये हमारे सीधे संस्कृत से आई हुई है, इसलिए यह मूल ध्वनि हो गई, आगत ध्वनि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन ध्वनियों के उच्चारण में वायु की मात्रा कम होती है उसे क्या कहते हैं? तो जिन ध्वनियों के उच्चारण में वायु की मात्रा कम होती है उसे हम अल्प प्राण कहते हैं। और अल्प प्राण आपको बताया पहली, तीसरी और जो पांचवी वर्टिकल लाइन होती है हमारी हिंदी में, तो इसे अल्प प्राण कहते हैं। और दूसरी और चौथी जो लाइन होती है उसे महाप्राण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन स्वरों में एक मात्रा से अधिक समय लगता है उसे क्या कहते हैं? तो जिन स्वरों में एक मात्रा से अधिक का समय लगता है उसे हम दीर्घ स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं? दीर्घ स्वर कहते हैं। जैसे कि बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ और बाकी के जो अदर जो स्वर हैं उसे दीर्घ स्वर के अंतर्गत रखा जाता है। जैसे कि ओ, औ, एड़ी का ए, आई, ये सब किसके दीर्घ स्वर के अंतर्गत रखे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन शब्द में पंचमाक्षर का प्रयोग नहीं हुआ है? तो यहाँ पे पांच में पंचमाक्षर का प्रयोग नहीं हुआ है। आपको बता दें जो पंचमाक्षर क्या होते हैं, जो हिंदी वर्णमाला के स्पर्शी व्यंजन हैं उसमें जो अंतिम पांचवी लाइन होती है, जैसे कि देखेंगे इंगा, अणा, णा, ना और मा, ये पांच जो वर्ण हैं इन्हें पंचमाक्षर कहते हैं। और इन्हीं पांच वर्णों को नासिक के व्यंजन भी कहते हैं क्योंकि इनके उच्चारण के समय जो ध्वनि या वायु है नाक के द्वारा बाहर निकलती है, तो इसमें किसमें इसका प्रयोग नहीं हुआ है। तो जैसे संबंध देखेंगे तो संबंध को हम कैसे लिखते हैं, सा आधा मा बा ना, धा संबंध। तो यहाँ पे आप देखेंगे माँ और ना का प्रयोग हुआ है और ना और माँ क्या है, यह पंचमाक्षर है। इसी प्रकार आप दंड को देखेंगे, दंड, दंड को हम इस प्रकार से भी लिखते हैं। तो यह कौन सा, यहाँ पे इस वाले वर्ण का प्रयोग हुआ है, तो यह भी एक पंचमाक्षर है। कंपन में भी देखेंगे बीच में आधा माँ आ जाएगा, तो माँ भी एक क्या है, नासिक के व्यंजन या पंचमाक्षर है। तो यहाँ पे सिर्फ पांच बस ऐसा है जहां पे पंचमाक्षर का प्रयोग नहीं हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से विसर्ग वाला शब्द है, तो सिंपल है, विसर्ग वाला शब्द प्राय है और जो अयोग्य है, जो स्वर है आहा, उसके विलोपन के बाद यहाँ पे दो बिंदी आ जाती हैं और इसे हम विसर्ग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्दों में प्रयुक्त वर्णों का अलग करके लिखने को क्या कहते हैं? तो इसे वर्ण विच्छेदन कहते हैं। कितने बार इसको बताया वर्ण विच्छेदन कैसे कहते हैं। जैसे कि हम लिखेंगे सीता, तो सीता को जब हम विच्छेदित करेंगे तो यहाँ पे सा आ जाएगा हलंत के साथ, प्लस यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा आ जाएगी, प्लस ता आ जाएगा और यहाँ बड़ा आ, आ जाएगा, तो इसे वर्ण विच्छेदन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द बोलते समय जो अक्षर पर जो बल दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे बलाघात कहते हैं, क्योंकि जिन अक्षर पर बल दिया जाता है उसे हम बलाघात कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाप्राण व्यंजन के उदाहरण हैं। तो यहाँ पे महाप्राण व्यंजन के उदाहरण हैं फा और भा, यह महाप्राण व्यंजन के उदाहरण हैं। बाकी अन्य ऑप्शन देखेंगे तो अल्प प्राण व्यंजन के उदाहरण हैं। यदि आपको याद नहीं होता है तो इसकी ट्रिक भी मैंने लास्ट वीडियो में बताई हुई है। जैसे कि यदि आप अल्प प्राण को लिखेंगे तो यह केवल एक शब्द में लिखे जाते हैं इंग्लिश में। जैसे कि के को आप के लिखेंगे, जैसे कमल तो के एम ए एल लिखेंगे, जैसे गणेश लिखेंगे तो जी से लिखेंगे। इसी प्रकार जो महाप्राण होते हैं वह दो या तीन अल्फाबेट में लिखे जाते हैं। जैसे कि आप फा को लिखेंगे तो कैसे लिखते हैं, पी एच ए। फा को लिखेंगे, भा को कैसे लिखते हैं, बी एच ए। तो आप इसे लगभग तीन अल्फाबेट में लिख पाते हैं, जबकि अल्प प्राण होते हैं उसे केवल आप एक या दो अल्फाबेट में लिख देते हैं। तो आप इसे भी आप याद कर सकते हैं यदि आपको याद नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शब्द में रेफ संबंधी प्रयोग हुआ है? तो यहाँ आश्चर्य में रेफ संबंधी प्रयोग हुआ है, क्योंकि या के ऊपर ये रेफ लग गई है रा के विलोपन के बाद, तो आश्चर्य में रेफ का प्रयोग हुआ है। ये सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णों के सही उच्चारण वाली जोड़ी है। तो यहाँ वर्णों के सही उच्चारण वाली जोड़ी कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पा। पा आपका ओष्ठ व्यंजन के अंतर्गत आता है, पा फा बा भा। इनके उच्चारण के समय जो ओठ हैं आपस में टकराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालु से बोले जाने वाले वर्णों में नहीं आता। तो तालु से बोले जाने वाले वर्णों में टा नहीं आता, क्योंकि टा जो है आपका मूर्धन्य मूर्धन्य वर्ग के अंतर्गत आता है। किसमें? मूर्धन्य व्यंजन के अंतर्गत आता है।
दोस्तों आपको बता दें कि देखा जा रहा है कि कुछ एस्पायरेंट हिंदी को बहुत हल्के में ले रहे हैं, जबकि हिंदी के प्रश्नों का लेवल काफी हाई रहने वाला है। ऐसे में यदि आपके हिंदी में कम मार्क्स आते हैं तो आपका सिलेक्शन खतरे में होगा। तो मेरी सलाह है कि सभी सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज दीजिए और यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घ स्वर है, तो इनमें से दीर्घ स्वर ए है, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए आ, ई, बड़ा आ, ई, उ और ऋषि, ये जो चार हैं इसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। इसके अलावा जो अन्य स्वर होते हैं उसे दीर्घ स्वर के अंतर्गत रखा जाता है, चाहे बड़ा ए हो चाहे छोटा ए हो, इसे हम दीर्घ स्वर के अंतर्गत रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णों में निर्मित स्वतंत्र तथा सार्थक ध्वनि कहलाती है, तो वर्णों से निर्मित ध्वनि क्या कहलाती है? शब्द कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंठ से उच्चारित ध्वनि है, तो कंठ से उच्चारित ध्वनि का है, यह कंठस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, काखा गाघा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जा फा और आ है, तो जा फा और आ क्या है? अभी आपको बताया था यह आगत ध्वनियां हैं, क्योंकि यह अन्य भाषाओं से सीधे हिंदी में आई हुई हैं। जैसे कि आपने इसका प्रयोग जा और फा का प्रयोग आपने उर्दू और फारसी भाषा में देखा होगा, या जनरली शायरी और नज्मों में देखा होगा, जैसे कि जफर है ना, ऑफर, ऑफर है या इंग्लिश से आया हुआ है, जैसे कि ऑफर लिखते हैं, ऑरेंज लिखते हैं, ऑफिस लिखते हैं, तो यह आगत ध्वनियां हो जाती हैं। इसके अलावा देखेंगे जो ऊष्म व्यंजन है इनकी संख्या चार होती है। ऊष्म व्यंजन कौन कौन से होते हैं? तो आपके तीनों शाह हैं या ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, और तीनों शाह और हा या ऊष्म व्यंजन है। और यहाँ पे स्पर्श व्यंजन है, इनकी संख्या पच्चीस होती है और संयुक्त व्यंजन की संख्या चार होती है, जो कि इससे पहले बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शब्द में अनुनासिक का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पे चांदनी में अनुनासिक का प्रयोग हुआ है, क्योंकि इसके ऊपर चंद्रबिंदी लगी है। जिसके ऊपर चंद्रबिंदी लगी होती है इसे अनुनासिक स्वर कहते हैं, क्योंकि इनके उच्चारण के समय जो ध्वनि है नाक व मुख दोनों से निकलती है। जबकि कंचन में ऊपर एक सिंगल बिंदी लगी है, यह अनुस्वार के अंतर्गत आता है। इसमें जब अम का विलोप होता है तो यहाँ पे ऊपर एक बिंदी आ जाती है, जैसे गंगा, उन्हें, ये सब किसके अंतर्गत? ये अनुस्वार के अंतर्गत आएंगे, जबकि चांदनी है यह अनुनासिक के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन वर्णों के उच्चारण स्वरों की सहायता से होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से होते हैं उसे हम व्यंजन कहते हैं, क्योंकि व्यंजन स्वतंत्र नहीं बोले जाते, हमेशा स्वर की सहायता से ही बोले जाते हैं। यहाँ पे अयोग्य बाह्य देखा जाए तो अयोग्य बाह्य की संख्या दो है, कौन सा? अम और आहा, तो अयोग्य बाह्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम किस स्वर का उदाहरण है? तो ओम प्लुत स्वर का उदाहरण है, क्योंकि इसके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन स्वरों की मात्रा रा के साथ नहीं लगाई जाती, तो यहाँ पे रा के साथ सारी मात्राएं लगाई जाती हैं। जैसे कि यहाँ पे देखें आ, आ के साथ जो कॉम्बिनेशन बनता है आपका राम, यहाँ पे आ की मात्रा लग गई राम में। और ऊ के साथ इसका कॉम्बिनेशन देखें तो रूह या फिर गुरु, तो यहाँ पे भी ऊ की मात्रा लग गई रा के साथ, रूह या गुरु में। ई का देखें तो री, रिया, यह भी आपकी ई की मात्रा लग गई, परंतु ऋषि के साथ इसका कोई कॉम्बिनेशन नहीं बनता है, कोई भी मात्रा ऋषि के साथ नहीं बनती है इसकी, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। तो इसमें किस स्वर की मात्रा रा के साथ नहीं लगाई जाती, तो ऋषि के साथ इसकी मात्रा नहीं लगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलते समय सुर का आरोह अवरोह कहलाता है। तो जब बोलते समय जो सुर होते हैं वह ऊपर उठते हैं, नीचे आते हैं लय के साथ, तो इसे हम अनुतान कहते हैं। जनरली गाना गाते समय या रोते समय अनुतान का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें वर्णों को अधिक समय तक खींचा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त व्यंजन की संख्या है, तो संयुक्त व्यंजन की संख्या चार है, बता चुके आपको संयुक्त व्यंजन की संख्या चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण ध्वनियों के खालिस्तान रूप होते हैं, तो वर्ण ध्वनियों के हमेशा लिखित रूप होते हैं। और यदि बोला जाए कि भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, तो भाषा की सबसे मौलिक इकाई ध्वनि होती है, परंतु जब इन ध्वनियों को लिखित रूप में प्रदर्शित करते हैं तो इसे वर्ण कहते हैं, और वर्णों के सार्थक समूह को हम शब्द कहते हैं, और शब्दों के सार्थक संयोजन से ही वाक्य का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन स्वर की मात्रा रा के साथ मध्य में लगाई जाती है? तो यहाँ पे जो ऊ है इसकी मात्रा रा के साथ मध्य में लगाई जाती है। जैसे कि देखें यहाँ पे गुरु, तो यह मध्य में लगाई गई ऊ की मात्रा किसके, रा के साथ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंत से उच्चारित वर्ण है, तो दंत से उच्चारित वर्ण कौन से हैं आपके? वर्ग है या दंत से उच्चारित वर्ण है, जैसे कि ता था दाधा, यह दंत द्वारा उच्चारित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओष्ठ से उच्चारित वर्ण है, तो ओष्ठ से उच्चारित वर्ण है यह पावर्ण ओष्ठ से उच्चारित है, यह पाफा बाभा माँ, यह जो पांच वर्ण हैं यह ओष्ठ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि उनके उच्चारण के समय जो ओष्ठ हैं आपस में टकराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काखा गाघा इंगा, यह इसका उच्चारण स्थान है, तो इनका उच्चारण स्थान आपका कंठ है और यह कंठ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे वर्ण विच्छेदन दिया गया है, तो उ दा या आ ना आ वर्ण के मेल से क्या बनता है, तो इसके वर्णों के मेल से आपका उद्यान बनता है। आप इसका विच्छेदन करेंगे तो यही इसका विच्छेदन होगा, आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्वर में अनुस्वार का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पे गंदा में अनुस्वार का प्रयोग हुआ है, क्योंकि यहाँ आपको बताया था जो अम होता है इसका विलोपन होता है तो ऊपर एक बिंदी आ जाती है, और जो अनुस्वार होते हैं इनके उच्चारण के समय जो ध्वनि है नाक और मुख दोनों से निकलती है, इसलिए अनुस्वार कहते हैं। और यहाँ पे जो गांव है यह अनुनासिक के अंतर्गत आ जाएगा, किसके अनुनासिक के अंतर्गत आ जाएगा, जबकि जो आहा का विसर्ग आहा है जो इसका विलोपन होता है तो आपका विसर्ग बनता है। जैसे कि आप देखें मनाहा, यहाँ पे दो पीछे बिंदी लग जाती हैं तो इसे हम विसर्ग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में किसका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है? तो स्वरों का उच्चारण हमेशा स्वतंत्र रूप से होता है, जबकि व्यंजन है हमेशा स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। और अयोग्य बाह्य कौन कौन से होते हैं? अम और अहा को अयोग्य बाह्य कहते हैं, क्योंकि इन्हें ना तो पूर्णतः स्वर में काउंट किया जाता है, ना ही व्यंजन में किया जाता है, इसलिए इसे अयोग्य बाह्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुस्वार और अनुनासिक के उच्चारण में क्या अंतर होता है? तो अनुस्वार और अनुनासिक के उच्चारण में अनुस्वार में हवा नाक से निकलती है, जबकि अनुनासिक में हवा नाक और मुख दोनों से निकलती है, आपको अभी बताया था। तो यह इसके मध्य अंतर हो जाएगा। अनुनासिक होते हैं, इसमें ऊपर जो चंद्र बिंदी लग जाती है, जैसे कि लिखे चांद, और अनुस्वार में ऊपर सिंगल बिंदी होती है, जैसे कि लिखे हंस, तो यह उसका उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चारण के आधार पर व्यंजनों के कितने भेद होते हैं? तो उच्चारण के आधार पर व्यंजनों के तीन भेद होते हैं। आप जैसे कि बताएं, इसमें 25 है जो स्पर्शी व्यंजन होते हैं और चार हैं जो आपके संघर्षी व्यंजन होते हैं, तीनों शा और हा संघर्षी व्यंजन या ऊष्म व्यंजन भी कहते हैं इनको, और चार आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं। तो उच्चारण के आधार पर व्यंजनों के तीन भेद हो गए। कौन से तीन भेद हो गए? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौखिक भाषा की मूल इकाई क्या है? तो मौखिक भाषा की मूल इकाई ध्वनि है, जबकि भाषा की लिखित मूलभूत इकाई क्या हो जाएगी? तो वो वर्ण हो जाएगी, या फिर ध्वनि के लिखित रूप को वर्ण कहते हैं। तो आप इसे ध्यान से पढ़िए इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न शब्दों में से अनुनासिक अयोग्य बाह्य का उदाहरण है। तो यहाँ पे अनुनासिक अयोग्य बाह्य का उदाहरण कौन सा है? तो यहाँ पे हंस है, यह अनुनासिक का उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पे हंस है, अभी आपको बताया था, इसके उच्चारण के समय जो ध्वनि है नाक और मुख दोनों से निकलती है, और इसके विलोप के समय जो चंद्र बिंदी है ऊपर आ जाती है, जैसे चांद हो गया, ऊपर हंस हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गा वर्ग, गा वर्ण का उच्चारण स्थान है। तो गा वर्ण का जो उच्चारण स्थान है वो आपको कंठ हो गया। जो इसके का खा गा घा इंगा है जो आपको कंठ के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि इनके उच्चारण के समय जो ध्वनि का जो उत्पत्ति है कंठ के द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताथा दाधा ना या किसके अंतर्गत आते हैं? तो ताथा दाधा ना है या स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। और वैसे देखा जाए इसके उच्चारण के समय यह आपके दंत व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। किसके दंत व्यंजन के अंतर्गत आते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मां वर्ण का उच्चारण स्थान है। तो मां वर्ण का उच्चारण स्थान ओष्ठ और नासिका दोनों हैं। कौन से ओष्ठ और नासिका दोनों हैं? क्योंकि जो स्पर्शी व्यंजन की जो अंतिम पंक्ति होती है या पंचमाक्षर होते हैं, उनका उच्चारण के समय जो ध्वनि है या वायु है नाक के द्वारा भी निकलती है, इसलिए यह ओष्ठ व्यंजन के अंतर्गत तो आएंगे और साथ में यह नासिका के अंतर्गत भी आएंगे, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ओष्ठ और ना, नासिका दोनों के द्वारा माँ का उच्चारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ना वर्ण का उच्चारण स्थान है, तो ना वर्ण का उच्चारण स्थान दंत व नासिका दोनों हो जाएगा। क्या? दंत व नासिका दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औ का उच्चारण स्थान है, तो औ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो कंठ और कंठ ओष्ठ से ही औ की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फा का उच्चारण स्थान है, तो फा का उच्चारण स्थान है यह आपके ओष्ठ के अंतर्गत आएगा, क्योंकि पाफा बाभा यह ओष्ठ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त स्वर कौन सा नहीं है? तो संयुक्त स्वर यहाँ पे आपका ऋषि यह संयुक्त स्वर नहीं है, क्योंकि यह ह्रस्व स्वर है। आपको बताया था कि ह्रस्व स्वर की संख्या चार होती है, छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और ऋषि, यह चार ह्रस्व स्वर होते हैं। इसके अलावा जितने भी स्वर होते हैं वह दीर्घ स्वर के अंतर्गत आते हैं या संयुक्त स्वर के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चारण के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो उच्चारण के आधार पर स्वर की संख्या तीन होती है। कौन सी? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। कौन कौन से? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला का समूह मूलतः कितने भागों में बांटा गया है? तो हिंदी वर्णमाला का समूह मूलतः दो वर्गों में बांटा गया है। कौन सा? स्वर और व्यंजन, दो वर्णों में बांटा गया है। तो thanks for watching. यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। इसके बाद हम संधि को शुरू करेंगे, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.